स्वागत है आपका फिर से आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। और दोस्तों आज हम बात करेंगे IBPS Clerk Notification 2021 के रिगार्डिंग। सबसे पहले यहाँ पे कुछ बात करेंगे, जैसे कि यहाँ पे नंबर ऑफ वैकेंसीज के बारे में बात करेंगे, प्रीवियस ईयर कट ऑफ के बारे में बात करेंगे, ऑनलाइन जो है स्टार्ट जो होगा उसकी टेंटेटिव डेट के बारे में बात करेंगे, प्रीलिम्स कब हो सकता है, मेंस कब हो सकता है, इसके बारे में बात करेंगे। साथ ही साथ जो तीस सितंबर को, ठीक है, तीस सितंबर को फिनांस मिनिस्ट्री के द्वारा जो आया है नोटिस, ठीक है, कि जो एग्ज़ाम होल्ड किया गया था, जो नोटिफिकेशन रिलीज़ होने के बाद जो एग्ज़ाम यहाँ पे जो ऑनलाइन को होल्ड किया गया था, ठीक है, उस होल्ड करने के पीछे का कारण क्या था उसके बारे में यहाँ पे डिस्कस करेंगे, ठीक। और नंबर ऑफ वैकेंसीज जो कि एक्चुअल में कितने हैं, पाँच हज़ार आठ सौ तीस, और यहाँ पे मैं बता रहा हूँ दस हज़ार के आसपास में, वो क्यों, इसके बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो इतना तो मान लीजिए कि यहाँ पे सबसे पहले कि नंबर ऑफ वैकेंसीज जो होगा वो दस हज़ार के आसपास में होगा। आप वीडियो का आगे देखेंगे तो आपको पता चलेगा क्यों। अगर हम बात करें Online Start कब से होगा तो सात अक्टूबर से या उसके आ, उसके बाद से बिल्कुल यहाँ पे स्टार्ट होगा, क्योंकि तीस सितंबर को जो है यहाँ पे जो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस की तरफ से एक नोटिस आया, जिसके बाद आप मान सकते हैं कि इसका जो है जल्द ही यहाँ पे Online Start होने वाला है, ठीक है। यहाँ पे साफ तौर पे लिखा गया था कि फिनांस जो ministry of finance recommends holding clerical requirement जो यहाँ पे बात की गई थी, जिसके वजह से उसमें लैंग्वेजेस के जो इशू हुआ था उसको लेकर यहाँ पे होल्ड किया गया था। अब वो चीज़ जल्द ही क्लियर होगा और Online Start होने की संभावना है। प्रीलिम्स की अगर माने तो अगर अक्टूबर में, अगर ये सात अक्टूबर के बाद से स्टार्ट हो रहा है तो डेफिनेटली ये फर्स्ट या सेकंड वीक में इसका प्रीलिम्स होगा और एंड नवंबर या फर्स्ट वीक ऑफ दिसंबर इसका जो है मेंस पेपर हो जाने हैं, ठीक है। वहीं साथ ही साथ बात करेंगे कि इसका जो है कट ऑफ जो होगा क्या रह सकता है, इसमें मिनिमम जो है मैक्सिमम स्कोर जो होते हैं उसमें आपको, ठीक है, आपको जो है एक कम से कम जो मिनिमम जो कट ऑफ होता है सेक्शन वाइज उसमें कितने लाने होंगे, साथ ही साथ आपको मैक्सिमम कितने स्कोर करने होंगे, ठीक है। और ये इंक्रीज जो यहाँ पे वैकेंसी दस हज़ार की बात हो रही है वो कब बढ़ जाता है, इंक्रीज इंक्रीज होता है कब, at the time of appointment. हालाँकि इसकी इस बार की जो दो हज़ार बीस की वैकेंसीज टोटल कितनी पाँच हज़ार आठ सौ तीस, लेकिन जो आपकी जो अपॉइंटमेंट होंगे, ठीक है, सिलेक्शन के वक्त, उसमें देखिएगा कि आपको वहाँ पे इंक्रीजमेंट वैकेंसीज को देखना देखने को बनेगा। जैसा कि पिछली बार भी क्या हुआ था, पिछली बार भी यही हुआ था ना कि आपका जो है पंद्रह सौ संतावन वैकेंसीज आया था, रिलीज हुआ था, तो बहुत ही कम था, देखकर सभी परेशान हो गए थे। फिर बाद में एक हज़ार और बढ़ा तो पच्चीस सौ संतावन हो गया। फिर जब यहाँ पे अपॉइंटमेंट के वक्त हुआ, अलॉटमेंट के वक्त हुआ, तो वहाँ पे देख सकते हैं वैकेंसी आठ हज़ार प्लस हो गई थी, ठीक है। डेफिनेटली यहाँ भी आपकी जो पाँच हज़ार आठ सौ तीस की वैकेंसी लगभग दस हज़ार के अराउंड में हो सकता है, ठीक है। अब यहाँ पे कुछ कट ऑफ के बारे में बात करेंगे, लेकिन उसके पहले सबसे पहले जो यहाँ पे देख सकते हैं कि ministry of finance recommends holding clerical requirements for public sector bank in thirteen regional languages along with Hindi and English. यहाँ पे कहने का मतलब तेरह जो है लैंग्वेज है में अब आपको एग्ज़ाम कंडक्ट कराए जाएंगे, जिसमें कि जिस स्टेट से जिस लैंग्वेजेस में एग्ज़ाम देना है वो दे सकते हैं। इसमें साथ ही साथ दो लैंग्वेज जो कि रहेगा वो इंग्लिश और हिंदी साथ में साथ, ठीक है। तो कुल मिलाकर यहाँ कितने हो जाएंगे, पंद्रह, है ना। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि पोस्ट किया गया कब का, तीस सितंबर 2021 को, ठीक है, पीआईबी दिल्ली, ठीक। तो चलिए यहाँ पे बातें तो समझ आए कि तेरह लैंग्वेजेस होंगे जिसमें आपके इंग्लिश और हिंदी भी इंक्लूड रहेंगे। और यहाँ पे साफ तौर पे जैसा कि यहाँ पे रख होल्ड कर दिया गया था जो नोटिफिकेशन रिलीज हुआ था उसके बाद, क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो लैंग्वेजेस की इशू हुई थी, बहुत सारे स्टेट में ऐसे भी कैंडिडेट थे जो जिनको इंग्लिश या हिंदी में पर्टिकुलर एग्जाम देने में उनको दिक्कत होती थी, उनको लेकर यहाँ पे फिनांस मिनिस्ट्री की तरफ से एक नोटिस जारी किया गया कि भाई इसको एग्जाम को भी फिलहाल होल्ड करते हैं, इस नोटिफिकेशन का ऑनलाइन को होल्ड करते हैं। जैसे ही इसकी जो चीज़ें प्रक्रिया सारे कंप्लीट होते हैं डेफिनेटली जल्दी ही इसकी ऑनलाइन स्टार्ट होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते तो इंपॉर्टेंट चीज़ है कि नोटिफिकेशन आप सभी को पता था कि रिलीज़ जो हुआ था यहाँ पे IBPS Clerk, ठीक है, इलेवन, ठीक है, वैकेंसीज ऑफ 2022 एंड 23, जैसा कि नोटिफिकेशन रिलीज हुआ था आप सभी को पता है, इसके बारे में ज़्यादा बात करेंगे नहीं। तो आगे क्या है यहाँ पे, आगे जो इंपॉर्टेंट जो बातें हैं वो क्या है यहाँ पे section wise cut off, section wise cut off की बात करेंगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे क्या होता है, टोटल सौ क्वेश्चन होते हैं, ठीक है, सौ क्वेश्चन होते हैं, कैसे कैसे पर्टिकुलर होते हैं आप देख सकते हैं। जैसे English, numerical ability, reasoning ability, इसमें कितना टोटल होता है, थर्टी क्वेश्चन होते हैं, है ना, थर्टी क्वेश्चन होते हैं थर्टी मार्क्स के लिए, पैंतीस क्वेश्चन होते हैं पैंतीस मार्क्स के लिए, रीजनिंग एबिलिटी पैंतीस क्वेश्चन पैंतीस मार्क्स के लिए, हंड्रेड क्वेश्चन होते हैं, ठीक है। और सभी में क्या होते हैं, ट्वेंटी ट्वेंटी मिनट्स के आपके समय मिलते हैं, ट्वेंटी ट्वेंटी क्या मिलते हैं, समय मिलते हैं। पर्टिकुलर सेक्शन में, पर्टिकुलर सब्जेक्ट में आपको ट्वेंटी ट्वेंटी समय मिलते हैं, ट्वेंटी मिनट्स हर सेक्शन में पर्टिकुलर मिलेंगे। तो अब क्या है कि आपका, आपको क्या लगता है कि ये जो हर सेक्शन में इस तरह का जो आप मार्क्स लाते हैं सिक्स पॉइंट टू फाइव, तो ठीक है आप क्लियर कर गए, ये सेक्शन आपका इंग्लिश क्लियर हो गया, फोर पॉइंट टू फाइव लाने पर भी क्लियर हो गया, टू पॉइंट सेवन फाइव भी लाने पर क्लियर हो गया। कुल मिला के यहाँ पे देखिए छः चार दस और साढ़े दस और साढ़े दस में दो जाएंगे साढ़े बारह, साढ़े बारह में और ले लीजिए पचास, तेरह, तेरह पच्चीस, तो तेरह पच्चीस में आउट ऑफ हंड्रेड में आपका तो मिनिमम क्राइटेरिया फुलफिल कर लिए कि चलो भाई इस सेक्शन को भी आप क्लियर कर लिया, इस सेक्शन को भी, इस सेक्शन को भी, लेकिन सौ में क्या इतना से बात बनेगा? नहीं, सौ में तो इतना से बात बनेगा, सौ में सत्तर प्लस से बात बनेगा। हर स्टेट में देख लीजिएगा लगभग लगभग मैक्सिमम स्टेट में आपको सत्तर प्लस ही कट ऑफ रहेगा, ठीक है। जनरल कैटेगरी की बात मैं कर रहा हूँ, ओबीसी कैटेगरी का भी सत्तर के आसपास में ही रहेगा, एक से दो मार्क्स के आसपास में होंगे। एस सी एस टी की बात करें तो एस सी का भी बहुत ज़्यादा कम नहीं रहेगा, वो पैंसठ के आसपास में रहेगा, चौंसठ के आसपास में रहेगा, तिरसठ के आसपास में रहेगा, साठ के आसपास में एस टी वाले का रहेगा, लेकिन उससे नीचे नहीं रहेगा, है ना।
तो आपको सेक्शन वाइज भी क्लियर करने होंगे और ओवरऑल Cut off भी क्लियर करना होगा। तो ये चीज़ आप ध्यान रखें, जब भी प्रीलिम्स आप दे रहे हैं इस बात को ध्यान रखेंगे कि आप सेक्शन वाइज भी क्लियर करेंगे और ओवरऑल ओवर और भी Cut off ऑफ क्लियर करेंगे, ठीक है। ये भी आपको क्लियर करना होगा, तब जाकर आपकी बात बनेगी। चलिए इतना बात हो गया। अब देखिए यहाँ पे जनरल कैटेगरी का जो है हर स्टेट का मैं मैं पिछले बार का जो हज़ार दो हज़ार बीस का जो रिजल्ट आने के बाद जो Cut off हुआ था प्रीलिम्स का, उसके बारे में यहाँ पे जिक्र करेंगे। जैसे सबसे पहले हम बिहार की बात कर लें, seventy one point two five cut off गया था, ठीक है। ओबीसी जनरल का सेम रहा था, दिल्ली का सतहत्तर रहा था Cut off, गुजरात का सेवेंटी टू, महाराष्ट्र का sixty nine point seven five, Andhra Pradesh का सेवेंटी एट, त्रिपुरा का fifty nine point two five, Himachal Pradesh का सेवेंटी टू, झारखंड का seventy five point seven five, Kerala का seventy seven point two five, Punjab का seventy five point two five, Rajasthan का seventy eight point two five, Uttar Pradesh का seventy three point two five zero, West Bengal का sixty one point five zero, Goa का fifty three point seven five, Jammu Kashmir का seventy seven point five zero, Madhya Pradesh का seventy seven point seven five, Odisha का ये देखिए सेवेंटी फाइव, कर्नाटका का sixty five point seven five, Telangana का seventy four point two five, Tamil Nadu seventy one, Uttarakhand seventy eight point five zero. तो ये क्या रहा आपका प्रीलिम्स का Cut off, ये आपका रहा प्रीलिम्स का Cut off. तो ऐसे में आपके पास समय जो भी बचता हो, ठीक है। अब ऐसा नहीं कि आप नोटिफिकेशन रिलीज़ का इंतज़ार करेंगे, आप तैयारी अपने करते रहेंगे, आप अपनी तैयारी को बेहतर करते रहेंगे। एग्ज़ाम बहुत ही जल्द होगा और आपको Cut off की बात करें तो Cut off आपको अभी से मॉक टेस्ट कर दे रहे हैं तो आप सत्तर प्लस लाने की कोशिश करेंगे मॉक में, तभी जाके बात बनेगा। तो कुछ इंपॉर्टेंट जो यहाँ पे फैक्ट थे एग्ज़ाम रिगार्डिंग, मैंने यहाँ पे आप लोगों के साथ डिस्कस किया हूँ। I hope कि गाइस ये वीडियो आपको देखकर कुछ आपको हेल्प मिलेगा और उसी के अकॉर्डिंग आप अपने एग्ज़ाम की तैयारी करेंगे। और जैसा कि मैंने बताया था कि शुरू में कि टोटल दस हज़ार वैकेंसीज कैसे होंगे, कैसे होंगे, मैंने बताया था कि फाइव एट थ्री ज़ीरो जो अभी रिलीज़ हुआ वैकेंसी, लेकिन at the time of appointment आपका यहाँ से चार से पाँच हज़ार की वैकेंसीज इंक्रीज देखने को बनेगा। तो कुल मिलाकर लगभग यहाँ पे दस हज़ार के आसपास में वैकेंसीज बनती है। ये चीज़ आप पिछले बार का आप, आप कहीं भी जाकर डाटा सर्च कर लीजिए नेट पे, ठीक है, वहाँ पे भी आपको ये चीज़ की जानकारी मिल जाएगी कि आपका जो नोटिफिकेशन जब रिलीज होता है और फाइनल सिलेक्शन वक्त आपकी जो है वैकेंसीज इंक्रीज होकर लगभग दस हज़ार के आसपास में या पिछले बार जिस तरह से बढ़ा था उस तरह से इस बार भी बढ़ने को चांसेस है, ठीक है। अब यहाँ पे प्रीवियस ईयर Cut off के बारे में मैंने जिक्र कर लिया। I hope कि यहाँ पे आपको चीज़ें समझ में आया हो कि आपको हर सेक्शन में क्लियर करना ही करना है। किसी सेक्शन में आपने कम किया और बाकी सब सेक्शन में अच्छे कर लिए, जैसे एग्जांपल मैं यहाँ पे देता हूँ। चलिए सपोज कीजिए आप, आप यहाँ पे क्या कर रहे हैं कि न्यूमेरिकल एबिलिटी में आपने थर्टी फाइव का थर्टी फाइव कर लिया, रीजनिंग में भी आपने थर्टी फाइव का थर्टी फाइव कर लिया, ठीक है। यहाँ पे आपने क्या कर लिया, सिर्फ और सिर्फ फाइव ले आया, तो ठीक है, पचहत्तर तो नंबर हो गया आपके। अब कट ऑफ मान लिया आपका स्टेट का कट ऑफ गया, कितना गया भाई आपका कट ऑफ गया आपका सेवेंटी टू, किसी स्टेट का कट ऑफ गया सेवेंटी टू और आपके आ रहे स्कोर सेवेंटी फाइव, लेकिन आपने एक सेक्शन को क्लियर नहीं किया क्योंकि, क्योंकि यहाँ पर सिक्स पॉइंट टू फाइव का डिमांड था इंग्लिश सेक्शन में और आपने लाया फाइव, इसके वजह से आप इस सेक्शन के हिसाब से आप डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे, ठीक है। तो इस बात का ध्यान रखेंगे, इसलिए मैं इस बात को समझा रहा था कि जब भी प्रीलिम्स देंगे ध्यान रखेंगे, ठीक गाइस। तो इसके बाद मैं आपको आप लोगों के साथ शेयर करूंगा जल्द ही मेंस का भी यहाँ पे, ठीक है। इसके बाद मेंस का भी मैं वीडियो लेकर आऊँगा कट ऑफ से रिलेटेड और उसके बारे में और भी जानकारी। Thank you very much.